दोस्तों, माँ की कुछ आदतें ऐसी होती हैं जो गर्भ में पल रहे शिशु को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती हैं। और वो छोटी छोटी बातें हैं, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन फिर भी जैसे कि तेज़ रोशनी, नींद के दौरान तेज़ रोशनी बच्चों को परेशान कर देती है। यानी कि जैसे बच्चे का टाइम है सोने का, क्योंकि वैसे भी हम लोग जानते ही हैं कि जब तक बच्चे गर्भ में रहते हैं बच्चे परमानेंट सोते ही रहते हैं, लेकिन अगर हम तेज़ रोशनी में जाते हैं तो उनकी नींद खराब हो जाती है। तेज़ आवाज़ या शोरगुल वाला माहौल उनको बिल्कुल पसंद नहीं होता है। दोस्तों, आपको पता है तेज़ आवाज़ या शोरगुल वाले जगह पर अगर आप रहेंगे ना तो फिर बच्चे उस चीज़ से डर जाते हैं और उनको वो चीज़ बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है। नेक्स्ट चीज़ है स्पाइसी फूड, जैसे कि आप मसालेदार खाना खा रहे हैं ना तो वो बच्चे को बिल्कुल पसंद नहीं आता है। नेक्स्ट चीज़ है तेज़ी से हंसना। दोस्तों, कई महिलाओं की ऐसी आदत होती है कि वो बहुत तेज़ तेज़ और ताली बजाकर हंसती हैं, तो अगर आप भी ऐसा करती हैं तो ये चीज़ बच्चे को बिल्कुल पसंद नहीं आती है। दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है सिर्फ क्योंकि जब आप तेज़ी से हंसती हैं ना तो बच्चा ऊपर और नीचे उछलता है और वो खुद को असुरक्षित महसूस करता है, बस इसीलिए उसको ये चीज़ पसंद नहीं आती है। नेक्स्ट है माँ का उदास होना। दोस्तों, लंबे समय तक माँ का स्ट्रेस में रहना या दुखी महसूस करना शिशु पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है। इसीलिए ये चीज़ आप जितना ज़्यादा इग्नोर करेंगे लोगों की बातों को, लोगों के बिहेवियर को, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। आप परमानेंट खुश रहिए। कोई कितना भी कुछ भी कहता रहे, आप हर चीज़ को इग्नोर करती जाइए और इस टाइम पर खुद को खुश रखने की हर हाल में कोशिश करिए। और ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।